श्रावस्ती जिले में दिल को झकझोर देने वाली घटना प्रकाश में आई है, जहां कक्षा चार में पढ़ने वाले एक मासूम छात्र को तेज रफ्तार ट्रैक्टर ट्राली ने रौंद दिया, जिससे छात्र की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। मौत से परिजनों में मातम पसर गया। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। घटना श्रावस्ती जनपद के सोनवा थाना क्षेत्र अंतर्गत इटरौरी गांव के प्राथमिक विद्यालय इटरौरी का है, जहां पर कक्षा चार में पढ़ने वाले छात्र अरविंद कुमार, जिसकी उम्र तकरीबन आठ नौ साल बताई जा रही है, स्कूल के गेट से जैसे ही वह बाहर निकल रहा था, वैसे ही विपरीत दिशा से आ रहे तेज रफ्तार ट्रैक्टर ने उसे रौंद दिया, जिससे छात्र की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई। जबकि आपको बता दें कि स्कूल प्रशासन की ये पूरी जिम्मेदारी होती है कि छात्र को सड़क पार कराए, जिससे वह सुरक्षित अपने घर पर पहुंच सके, लेकिन यहाँ पर अध्यापकों की लापरवाही के चलते ये बड़ी घटना हुई है। सूचना पर सोनवा की पुलिस पहुंची थी, शव को कब्जे में लेकर के पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है और कार्रवाई शुरू कर दी गई है। जबकि घटना को अंजाम देने के बाद ट्रैक्टर ड्राइवर ट्रैक्टर को लेकर मौके से फरार हो गया। वहीं आपको बता दें, नाराज ग्रामीणों ने स्कूल को घेर लिया। स्कूल में पहुंचकर नाराज ग्रामीणों ने कहा कि वो तब तक शव को नहीं उठाने देंगे जब तक इसमें कोई बड़ा फैसला नहीं हो जाता। सूचना पर उच्च अधिकारी भी स्कूल में पहुंच गए, जहां उच्च अधिकारियों के समझाने बुझाने के बाद में शव को पुलिस के कब्जे में दिया गया है। दूसरी बात आपको बता दें कि जो नाराज ग्रामीण हैं, जो नाराज अभिभावक हैं, उनका ये कहना है कि जो स्कूल का गेट है वो सड़क की तरफ से तोड़कर दूसरी तरफ बनाया।